नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Technical Analysis सीरीज में। तो दोस्तों आज हम बेयर फ्लैग, जो आप इमेज देख रहे हो, बेयर फ्लैग के बारे में स्टडी करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने बुल फ्लैग के बारे में स्टडी किया। तो दोस्तों बेयर फ्लैग एकदम ही अपोजिट है बुल फ्लैग का। बुल फ्लैग में तेजी होती है ब्रेकआउट के बाद, बेयर फ्लैग में हमें मंदी देखने मिलती है ब्रेक डाउन के बाद। अब दोस्तों जैसा आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है बेयर फ्लैग का, फ्लैग के अंदर ये जो पोल है ये आपकी इनिशियल डाउन मूव होती है, उसके बाद हमें फ्लैग की बॉडी दिखाई देती है और उसके बाद जब ब्रेकडाउन कंफर्म हो जाता है उसके बाद हमें अगेन एक डाउन मूव आती हुई दिखाई देती है। तो बेयर फ्लैग के अंदर पोल एंड बॉडी ये दो कंपोनेंट होते हैं, सिमिलरली Like बुल फ्लैग। और बेयर फ्लैग एक कंटिन्यूएशन pattern है, मतलब आपको बेयर फ्लैग कभी भी इनिशिएशन पे नहीं देखना। Let's say आपको बेयर फ्लैग इनिशिएशन का क्या मतलब है, या रिवर्सल के टाइम या ब्रेक फर्स्ट ब्रेकडाउन के टाइम, तो आपको ध्यान रखना है। Let's say एक भाव ऊपर जा रहा है, then consolidate होता है और यहाँ पे ये गिरना स्टार्ट होता है। आपको प्रायर मूव तो मिली ही नहीं, भले ही यहाँ पे एक कंसोलिडेशन था, you are just getting a down move. तो आपको एक डाउन मूव होने का एस्टेब्लिश करने का एक इंतजार करना चाहिए और उसके बाद बेयर फ्लैग जब बनते हैं हमें उस पर ट्रेड करना चाहिए। ओके, ये आपको नंबर वन पॉइंट, आपको ये चीज ध्यान रखनी होगी। नंबर टू, बेयर फ्लैग के अंदर यहाँ पे मैंने आपको इलस्ट्रेशन के लिए ये थोड़ा एक्सटेंड करके बताया है। Normally again like bull flag, bear flag three weeks के आसपास होते हैं, but we can extend it to four week, this is the maximum limit. Okay, तो थ्री टू फोर वीक्स के अंदर ही हमें pattern फॉर्म होते हुए दिखाई देना चाहिए, स्पेशली फ्लैग की ये जो बॉडी। ओके, पोल भले ही हमें बड़े मिल सकते हैं या छोटे, depend upon the down move, but हमें बॉडी जो है three to four week max, this is max, we can even get two week. और जितना हमें टू वीक टाइप के स्ट्रक्चर मिलेंगे उतना ज्यादा मोमेंटम से वो काउंटर नीचे जाएगा। ओके, तो ये जो दो पॉइंट है ये आपको ध्यान रखने हैं। इसकी अगर हम साइकोलॉजी समझने जाए, ओके, कि ये स्ट्रक्चर क्यों बनता है चार्ट पे, आप खुद सोचिए कि अगर आपने कोई काउंटर को शॉर्ट किया है, ओके, ऊपर के भाव पे, और पोल कभी भी ध्यान रखिए ये दो पांच परसेंट के नहीं होते हैं, इजीली फिफ्टीन परसेंट के आसपास तक मिलते हैं, टेन तो आपको नॉर्मली दिखाई देंगे ही, इन सम केसेस ट्वेंटी परसेंट तक भी जाते हैं। When you are sitting in such a high profit, short sellers wants to book their part profit, या फिर किनको पूरा ही एग्जिट करना होता है, क्योंकि पोल अधिकतर एक क्विक बनते हैं। ओके, तो इस केस में many sellers what they will do, they will cover their short. यहाँ पे हमें एक शॉर्ट कवरिंग की वजह से ये अपमूव आते हुए दिखाई देती है, ना कि फ्रेश बाइंग की वजह से। ओके, सो बायर्स भी बाय करते हैं डेफिनेटली, बट फ्रेश अपमूव आती है मोस्टली हमें इन शॉर्ट सेलर्स के कारण जो अपनी पोजीशन अब शॉर्ट कवर कर रहे हैं। तो दोस्तों ये चीज हमें ध्यान रखनी है कि उनका जो मोटिव है वो है उनके पार्ट प्रॉफिट करना, उस वजह से जो अपमूव आ रही, उस वजह से जो रिट्रेसमेंट आ रहा है उसमें हमें एक्साइटमेंट नहीं दिखाना, which means हमें लॉन्ग पोजीशन तो बिल्कुल ही नहीं बनानी होती। ओके, अब जब ये फ्लैग का स्ट्रक्चर ब्रेक हो जाता है from this rising support line, आप देख सकते हो बेयर्स टेकिंग द कंट्रोल, यहाँ पे मैंने लिख रखा है bulls taking the control. Okay, bears control जब लेते हैं, जब ये स्पाइक देता है, जब जब बेयर्स आके अपनी पावर दिखाते हैं और बुल्स नीचे से पावर दिखाई रहे हैं जब डिप आ रहा है, इसमें जो राइजिंग स्ट्रक्चर दिखता है आपको, ये बुल्स की तरफ से बेसिकली एक अटेम्प्ट दर्शाता है। प्लस ऑलरेडी जिन लोग ने शॉर्ट किया है वो बोलते हैं प्रीवियस लो के बदले थोड़ा ऊपर ही मैं कवर कर लेता हूं। तो दोस्तों जब हमें ये लास्ट हायर लोस की स्विंग ब्रेक होते हुए दिखाई देती है, यहाँ कंफर्मेशन मिल जाता है। और इसके बाद जो एसएल लगाने होते हैं हमें जस्ट यहाँ पे जो कैंडल होगी एक, उसके जस्ट हाई पे यहाँ पे हम एसएल लगा देंगे। अब ये जो flag pattern है इसको ध्यान रखिए, हमेशा आप कंटिन्यूएशन में ही देखेंगे। अब हम इसके एग्जाम्पल देखते हैं और उस पर समझते हैं। उसमें मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये चैनल का रूप कब ले लेता है फ्लैग की बॉडी। ओके, इस पे भी हम ध्यान देंगे। यहाँ पे मैंने इलस्ट्रेशन के लिए ये थोड़ा एक्सटेंड करके बताया है। ओके, सो दोस्तों अभी हम हीरो मोटोकॉर्प का एग्जाम्पल स्टडी करेंगे और हीरो मोटोकॉर्प के एग्जाम्पल अगर हम देखते हैं, ओके, तो हमें एक flag pattern दिखाई देता है, bear flag pattern. उससे पहले आप समझिए यहाँ पे ऑलरेडी एक डाउन मूव स्टार्ट हो चुकी है, लोअर हाइस बन रहे हैं चार्ट पे, हम देख सकते हैं क्लियरली। और हमें सपोर्ट के एरिया में ही now we can't say कि ये सर फर्स्ट मूव इनिशिएट हो रही है। Okay, we can see the stock is already falling down, which mean stock weak हो रखा है। और यहाँ पे अब हमें एक फ्लैग स्ट्रक्चर दिखाई देता है। See this, I have marked this. इसके अंदर हम देख सकते हैं the overall length is approx 3 weeks और यहाँ पे हमें स्विंग्स दिखाई देते हैं। See this, this is the bear attempt to pull it down, again bear attempt. Here you can see bull attempt to take it up, bull attempt to take it up. When we got the final breakdown from this point, this was the breakdown point, I write BD, okay. इसके बाद हमें यहां से एक कंफर्मेशन मिल जाता है जब इसका लो ब्रीच होता है एंड यहाँ पे फ्रेश शॉर्ट इनिशिएट हो जाते हैं। इसका एसएल आप अब क्योंकि देखो this is only one single candle which is eating up the whole body, आप इन द मिड पे आप एसएल लगाओगे and you will simply plot the pole. This is pole, आप सीधा पोल प्लॉट कर दोगे from the rising resistance line. ये वाली जो लाइन है this is rising resistance line. तो यहाँ पे आपको टारगेट लगभग आते हैं अराउंड 2490 हमारे इस केस के अंदर। और ये मैंने जो पोल लिया है ये ऑलमोस्ट 2800 से हमने ये जो पोल का डिस्टेंस था first pole, okay, and this is your second pole, okay. तो ये जो सेकंड पोल होता है सेम आपको फर्स्ट पोल का डिस्टेंस रखना होता है। अब दोस्तों अधिकतर आपको ब्रेकडाउन पे यहाँ पे जब बॉडी बनेगी यहाँ पे हमें वॉल्यूम कम होते हुए दिखाई देंगे। ब्रेकडाउन की जब मूव इनिशिएट होगी वहाँ पे वॉल्यूम स्पाइक होगा। हमारे इस केस के अंदर भी फिलहाल वॉल्यूम जो है वो मिड में हुए हैं, ऑलमोस्ट इस, इस दौरान पे वॉल्यूम बढ़ना स्टार्ट हुआ है, उसके बाद से वॉल्यूम थोड़े हाई ही रहे। ओके, इन सम केसेस आपको एक वॉल्यूम स्ट्रक्चर जो होगा वो राइजिंग होगा पहले, ओके, then उसके अंदर वॉल्यूम कम होना स्टार्ट होंगे एंड then ये जब ब्रेकडाउन मिलता है देन अगेन आपको वॉल्यूम बढ़ना स्टार्ट हो जाएँगे। ओके, इस हिसाब से कोई स्ट्रक्चर दिखाई देता है। अब दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट एग्जांपल की ओर, और नेक्स्ट एग्जांपल के अंदर okay, let me show you some mistakes which we which newcomers do in the market. तो दोस्तों यहाँ पे मैंने चार्ट लगाया है एनबीसीसी का। Okay, now this structure will also look like a flag to you all, okay, but let me make this, okay, this line, see, but I can see it has taken almost 2 months from March to May, it has taken approximately 8 weeks, okay. So this has become a rising channel, okay. We can also sometime call it extended flag, but I don't want to take you into that zone, okay, because that will even confuse you further. We will always consider this kind of structure as a rising channel. कभी भी हमें दिखे, देखो दोस्तों, कभी भी हमें ऐसा दिखे कि 3 से 4 वीक में नहीं बना, we will not call it flag. हम राइजिंग चैनल की तरह उस पर वर्क करेंगे, बिकॉज राइजिंग चैनल के जो टारगेट आते हैं वो ऑलमोस्ट आते हैं चैनल के डिस्टेंस के, जो कि ऑलमोस्ट अराउंड मिड वे में ही अचीव होते हैं and people hold their position. अब डेफिनेटली आप अगर इसकी जो डाउन मूव देखोगे, you can't calculate from here, okay, यहां से नहीं ले सकते। जब भी आपको ये जो पोल जो कैलकुलेट करना होता है, और एक चीज मैं समझा देता हूँ, अधिकतर लोग पोल कैलकुलेट करने में गलती करते हैं। पोल कैलकुलेट करने के लिए आपको ये जो मेजर जो भी एक्यूमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन या आप समझिए मेजर जो रिट्रेसमेंट के बाद ये जो कंसोलिडेशन जो होता है, इसको अवॉइड करना होता है, ओके। अब ये वाला जो है structure, this is also like a flag structure, in fact symmetry पूरी मिलती है, but because this is the initiation move, okay, this one, so that's why we will not consider this, okay.
अब देखो this is a channel. If someone say can we consider this as a flag structure, right now see this as a bear flag structure, yes it is a bear, bear flag structure, but यहाँ पे आपको ओवरहेड सपोर्ट मिल गया है। Okay, so we should simply avoid this kind of a structure. तो यहाँ पे मैंने एग्जांपल इसलिए दिया है आपको बताने के लिए ये पर्टिकुलर स्टॉक को कि इसको बेयर फ्लैग हम नहीं बोलेंगे। ओके, will simply avoid, हम इसे राइजिंग चैनल ही बोलेंगे। मैं इसके बारे में डिटेल में वीडियो जल्द बनाऊंगा जब मैं ये pattern को कवर करूंगा। ओके, तो दोस्तों ये चीज़ें हमें गलती दोहरानी नहीं है। अब मैं आपको नेक्स्ट एग्जांपल की ओर लेके चलता हूं जहां पे आपको और क्लियर हो जाएगा। अब दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट एग्जांपल है वो है निप्पॉन इंडिया का। ओके, नाउ सी दिस। अब ये स्ट्रक्चर देखिए, यहाँ पे we have got a rising support line. हम इधर क्लियरली देख सकते हैं a rising support line. Basically this is in a channel only. मैं चैनल पे आपको और डिटेल में समझाऊंगा क्योंकि मैंने राइजिंग सपोर्ट लाइन के बारे में वीडियो बता दिया है तो आप इससे इजीली समझ जाएंगे। नहीं देखा है तो जरूर देखिए वीडियो। तो ये जो राइजिंग सपोर्ट लाइन है इसके बाद हमें इसका ब्रेकडाउन दिखाई दे रहा है। ब्रेकडाउन पे यहाँ पे जरूर एक कंसोलिडेशन दिखाई देता है, but this is the first initiating move. ये आप लोगों के लिए रिस्की हो जाएगा फर्स्ट इनिशिएटिंग जो डाउन मूव होती है उसमें पार्टिसिपेट करना। ओके, सो जब राइजिंग सपोर्ट लाइन का ब्रेकडाउन हुआ उसके बाद जो इधर कंसोलिडेशन अगेन हुआ, this is second time consolidation in and down move. हमें ऑलरेडी ये जो हाई थे इसके बाद हमें लोअर हाई लोअर लो मिलना स्टार्ट हो गए हैं। See this, okay, and this is from the Dow theory perspective. इससे हमें ट्रेंड का अनुमान लग जाता है कि अब ये डाउन ट्रेंड में आ गया, एक डाउन स्ट्रक्चर में आ गया है। अब दोस्तों इसके अंदर हमें सेम यहाँ पे बेयर्स का प्रेशर दिखाई देता है, इधर बेयर्स का प्रेशर दिखाई दे रहा है एंड बुल्स का प्रेशर भी दिखाई दे रहा है। जब हमें ब्रेकडाउन मिल जाता है, okay, from the lower lows, यहाँ पे हम शॉर्ट इनिशिएट करते हैं। ओके, और इसका जो एसएल आता है प्रीवियस कैंडल और सेम कैंडल का हम हाई रखते हैं। अगर वो कैंडल पूरा ही कवर करती है बॉडी तो आप हाफ डिस्टेंस पे एसएल डालते हैं। फर्स्ट पोल का जो टारगेट होता है, this is our first pole, okay, जो इनिशियल डाउन मूव थी, and you will just simply keep it. In this case हमने जो पोल गिना है वो गिना है 420 से। See this, I am not counting pole from here, okay. लोग ये भी गलती करते हैं, यहाँ से पोल गिन लेते हैं, we should not do this. यहाँ पे आप देख सकते हैं कैंडल, छोटे छोटे कैंडल बन रहे हैं, मतलब यहाँ पे अभी भी फाइट चालू है बुल्स एंड बेयर्स की, कोई डिसाइसिव कंट्रोल नहीं कर पा रहा। और यहाँ से क्योंकि डिसाइसिव कंट्रोल हमें देखने मिली है, हम यहाँ से पोल गिनेंगे दोस्तों।
तो इस हिसाब से जब हम इसे नीचे रखेंगे, जब हम इसको प्लॉट करेंगे from a rising support line जो रेड कलर की मैंने यहाँ बनाई है 382 के आसपास से हम इससे नीचे रखेंगे 327 तक आता है। हम टारगेट अचीव होते हुए देखते हैं नेक्स्ट दिन और एक बार नीचे जाके and we can see again people are booking their profit. अब दोस्तों जो भी flag pattern होता है ये कंटिन्यूएशन pattern के पार्ट होते हैं, और आप ध्यान रखिए जो भी कंटिन्यूएशन pattern के पार्ट होते हैं उनमें जब भी ब्रेकआउट ब्रेकडाउन आता है वो मोस्ट ऑफ द केसेस में हमें थोड़ा क्विक देखने मिलता है विजा विज अदर pattern के। ओके, ये चीज का हमें एडवांटेज मिलता है कंटिन्यूएशन pattern पे वर्क करने का, बिकॉज हमारे साथ ऑलरेडी ट्रेंड है, इसलिए हम बोलते हैं trend is our friend. Okay, तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। हमने काफ़ी डिटेल में तीन एग्जाम्पल देखे हैं कैसे हम किधर गलती भी करते हैं और किधर हमें अप्लाई नहीं करना चाहिए ये चीज़। सेम जो मैंने बुल में भी बताया था, बुल फ्लैग के अंदर आप सेम उस जो आज की मैंने गलती बताई सेम लोग वहाँ पे भी वही राइजिंग चैनल देख लेते हैं या फॉलिंग चैनल देख लेते हैं, वो इश्यूज आते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो ज़रूर Like करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और जिन व्यूअर्स ने chartmojo के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों डेफिनेटली सब्सक्राइब करें। Till then take care and I will meet you in the next episode, जहाँ पे हम नया pattern के ऊपर बात करेंगे।